नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाएंगे काजू नमक पारे। अपने काजू वाले शेप की वजह से ये बहुत ही इंटरेस्टिंग लगते हैं और ये सबको बहुत पसंद आते हैं। तो चलिए काजू नमक पारे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम परात में दो कप मैदा लेंगे। अब मैदे में थोड़ा सा नमक डालेंगे, आधा टीस्पून baking soda डालेंगे, एक टीस्पून अजवाइन डालेंगे, एक टीस्पून कलौंजी डालेंगे, एक टेबल स्पून kasoori methi क्रश करके डालेंगे। अजवाइन, कलौंजी और kasoori methi डालना इसमें ऑप्शनल है। और अब मैदे में मोयन के लिए तेल डालेंगे। तो मैंने दो कप मैदे में आधा कप तेल डाला है। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे। मैदे को तेल के साथ तीन से चार मिनट मिलाएं। यह स्टेप बहुत ज़रूरी है, नहीं तो हमने जो मोयन के लिए तेल डाला है वो वर्क नहीं करेगा। और ये देखिए मैदा बाइंड होने लगा है। तो अब मैदे में पानी डालकर इसका एक स्टिफ डो तैयार कर लेंगे। अंदाजे से थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर आटा गूंद लें। डो रेडी है। तो चलिए काजू नमक पारे बनाना शुरू करते हैं। आटे का एक पोर्शन लेकर पीढ़े पर बेलना शुरू करेंगे। आटे की बड़ी शीट बेल लेंगे। आटे की शीट को हर तरफ से बराबर बेलेंगे, जिससे शीट का कोई हिस्सा मोटा या पतला ना रह जाए। शीट की थिकनेस इतनी रखेंगे। अब इस तरीके का कोई ढक्कन ले लेंगे। ये कोल्ड ड्रिंक का ढक्कन है और ढक्कन से शीट के साइड को इस तरीके से काटेंगे। ये देखिए कितनी आसानी से कट जा रहा है। काजू नमक पारे आसानी से बनने वाले नमक पारे हैं और ये बच्चों को भी बहुत पसंद आते हैं। और ये देखिए मैंने यहाँ पे नमक पारे तैयार कर लिए हैं। तो चलिए इन्हें तल लेते हैं। तेल गरम हो चुका है, इसे चेक कर लेते हैं। इसके लिए मैंने एक नमक पारे को तेल में डाल दिया है। तेल परफेक्ट गरम है तो इसमें हम नमक पारे छोड़ देंगे। गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे क्योंकि तेज आंच पर ये जल सकते हैं। नमक पारे को तेल में डालने के बाद इसे गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। इसे बीच में उलटते पलटते रहेंगे जिससे ये हर तरफ से बराबर सिके। इन्हें तलते समय थोड़ा पेशेंस रखें। तेज आंच पे ये जल्दी बन जाएंगे लेकिन अंदर से कच्चे रह जाएंगे। ये देखिए नमक पारे का कलर गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अब इन्हें हम बाहर निकाल लेंगे। एक बार का बैच बनाने में छः से सात मिनट लग जाते हैं। नमक पारे को एक छन्नी पर निकालें या कढ़ाई के साइड पर रोक कर निकालें जिससे इसका एक्स्ट्रा तेल निकल जाए। काजू नमक पारे तैयार हैं। तो अब इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। एक कटोरी में दो टीस्पून आमचूर पाउडर, आधा टीस्पून काली मिर्च, एक टीस्पून zeera powder और थोड़ा सा काला नमक डालेंगे। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। मसाला तैयार है तो इसे नमक पारे के ऊपर स्प्रेड कर देंगे। वैसे तो आप इसे बिना मसाले के भी खा सकते हैं, लेकिन मसाले के साथ ये बहुत चटपटे लगते हैं।
दोस्तों, आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताएं और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं जिससे आपको मेरी नई रेसिपी के नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद।